नमस्कार दोस्तों, आज का video Axis bank Airtel credit card का होगा। इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे हम एक्सिस बैंक के Airtel Credit Card को घर बैठे आसानी से फ्री में ले सकते हैं। जी हाँ, फ्री में इसलिए क्योंकि इस पे अभी लिमिटेड पीरियड ऑफर चल रहा है। जो व्यक्ति इस कार्ड को अभी थर्टी फर्स्ट मार्च तक अप्लाई करके लेता है उन्हें यह कार्ड फ्री मिलेगा। Airtel Credit Card का पूरा प्रोसेस आपको यहाँ दिखाने वाला है, कैसे आप इसे अप्लाई कर सकते हैं और साथ में जानेंगे इसका डिटेल, जैसे feature and benefit, fee and extra charges, eligibility और ढेरों सारे उस पर लगे हुए terms and condition. Bill payment और रिचार्ज के मामले में अभी तक कोई क्रेडिट कार्ड हमें बेस्ट लगता है तो वो है Airtel Credit Card. जी हाँ, अगर आप लोगों का लाइफ भी ज्यादातर wifi, mobile recharge, DTH payment इन सबों से जुड़ा हुआ है तो Airtel Credit Card से पेमेंट करके आप ज्यादा सेविंग कर सकते हैं। खैर, इसे हम आगे चल के डिटेल के रूप में कवर करेंगे, लेकिन उन सभी के अलावा एक सबसे महत्वपूर्ण सवाल है जो कई सारे कस्टमर्स से बैंकों से पूछे जाते हैं, वो ये है कि क्या इस क्रेडिट कार्ड को सिर्फ एयरटेल कस्टमर ही ले सकता है? अगर दूसरे लोगों को लेना हो तो ये क्रेडिट कार्ड कैसे वो ले सकते हैं? मतलब Airtel Credit Card से रिलेटेड आज यहां जानेंगे बहुत कुछ, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही पूरी जानकारी और अप्लाइंग प्रोसेस के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। दोस्तों, यहां से आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं कि Airtel Axis bank credit card सभी को अभी फ्री मिलेगा। थर्टी फर्स्ट मार्च तक जो व्यक्ति इस कार्ड को ज्वाइन करेगा उनका ज्वाइनिंग बिल्कुल फ्री होगा, लेकिन सिर्फ ज्वाइनिंग फ्री होगा, लाइफ टाइम फ्री आपको नहीं मिल रहा है। हो सके आपका ट्रांजैक्शन आगे चल के बेहतर हो तो बैंक से बात करने पर आपका कार्ड लाइफ टाइम फ्री भी हो सकता है, लेकिन अभी लिमिटेड पीरियड ऑफर है। उस लिमिटेड पीरियड ऑफर के अंतर्गत यह कार्ड आपको ज्वाइनिंग फ्री मिलेगा। जो व्यक्ति थर्टी फर्स्ट मार्च तक ज्वाइन करेंगे उन्हें यह कार्ड ज्वाइनिंग फ्री मिलेगा। इसके अलावा जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, अगर आप लोगों का ज्यादातर spend mobile recharge, broadband, wifi, DTH bill payment इन सबों को लेकर ज्यादा होता है, अगर ज्यादा स्पेंड होता है इन सबों में और उन स्पेंड के बहुत सारे हिस्सों को आप सेव करना चाहते हैं तो आप एक बार Airtel Credit Card के डिटेल को जरूर जान लें। आइए इसके डिटेल में सबसे पहले शुरुआत करते हैं फीचर्स से। तो इसके फीचर्स का पहला पॉइंट है welcome benefit. Axis bank कहता है कि जो व्यक्ति इस क्रेडिट कार्ड को फी एंड चार्जेस देकर ज्वाइन करता है हम उन्हें वेलकम गिफ्ट देंगे। उस वेलकम गिफ्ट में 500 का अमेजोन गिफ्ट वाउचर होगा, लेकिन वो अमेजोन गिफ्ट वाउचर आपको यूं ही नहीं मिल जाएगा। उसके लिए आपको कार्ड ज्वाइनिंग से 30 दिनों के अंदर अंदर फर्स्ट स्पेंड करने होंगे। तब आपके मोबाइल पर एक एसएमएस के द्वारा कोड आएगा, उस कोड में अमेजोन का गिफ्ट वाउचर कोड रहेगा। उससे आप अमेजोन में, यानी उस कोड से अमेजोन के अंदर 500 का फ्री में परचेज कर सकते हैं। इसके बाद का पॉइंट Airtel Credit Card का बेस्ट फीचर कैशबैक बेनिफिट। यहां कहा जाता है कि जो कस्टमर Airtel Credit Card से स्पेंड करता है, कहां अपने एयरटेल सिम में रिचार्ज करता है, वाईफाई रिचार्ज करता है, डीटीएच बिल पेमेंट करता है या ब्रॉडबैंड रिचार्ज करता है, तो कहा जाता है कि 25 परसेंट कैशबैक आपको ये कार्ड देगा। इस आंकड़े को आप कम ना समझें, 25 परसेंट बहुत ही वैल्यूएबल होता है। आप इस तरह से समझ सकते हैं, अगर आप कहीं सौ रुपया स्पेंड कर रहे हैं, उस पर आपका, उस स्पेंड पे आपका 25 रुपये कैशबैक हो जाए तो समझ रहे हैं सिर्फ आपका 75 रुपये ही स्पेंड हुआ। मैं उसी 25 की बात कर रहा हूँ, 25 परसेंट कैशबैक होगा। अगर कहीं थाउजेंड रुपये आप स्पेंड कर रहे हैं, वहां टू हंड्रेड फिफ्टी रुपये आपका बैक हो जाएगा। इसी तरह से 25 परसेंट कैशबैक आपको यहां मिल रहा है, इसे आप कम ना समझे, बहुत ही वैल्यूएबल है। उसी तरह से अगर आप अपना यूटिलिटीज बिल पेमेंट पर स्पेंड करते हैं इस क्रेडिट कार्ड से तो आपको 10 परसेंट कैशबैक मिलेगा। उस यूटिलिटीज बिल पेमेंट, जैसे आप गैस पेमेंट हो गया, बिल पेमेंट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट हो गया, इन सबों में अगर आप स्पेंड करते हैं इस क्रेडिट कार्ड से, अगर आप पेमेंट करते हैं तो आपको 10 परसेंट कैशबैक मिलेगा। हालांकि इन पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन भी लगे हुए हैं जिसे हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। वहीं यह कैशबैक इतने में ही सीमित नहीं होने वाला है। अगर इस क्रेडिट कार्ड से स्विगी, जोमेटो या बिग बास्केट पे कुछ भी ऑर्डर करते हैं, कुछ भी स्पेंड करते हैं तो 10 परसेंट कैशबैक तो यहां भी मिलेगा। इसके अलावा 1 परसेंट कैशबैक मिलेगा अदर ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं भी स्पेंड करते हैं तब 1 परसेंट कैशबैक आपको मिलेगा। मतलब स्पेंड आप चाहे जहां भी करें 1 परसेंट कैशबैक तो पक्का है। लेकिन इन सभी के अलावा कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है दोस्तों जिसे हम लोगों को समझना चाहिए। इसमें पहला कंडीशन यह है कि इस क्रेडिट कार्ड से किया गया स्पेंड ज्यादातर एयरटेल थैंक्स ऐप से ही होना चाहिए। अगर पार्टनर ऐप की बात करें तो स्विगी, जोमेटो और बिग बास्केट, इन सभी को छोड़ करके जितना भी स्पेंड है, जहां आप जैसे जो बिल पेमेंट हो गया, डीटीएच पेमेंट हो गया, इन सबों को जब भी आप इतना स्पेंड करेंगे वो एयरटेल थैंक्स ऐप से ही होना चाहिए, तब ये कैशबैक आपको मिलेगा। अगर अदर साइट से या अदर ऐप से करते हैं तो उन कैशबैक के हकदार आप नहीं होंगे। अगर आपको कैशबैक लेना हो Airtel Credit Card के जरिए तो आपको एयरटेल थैंक्स ऐप ही यूज करना होंगे, पार्टनर ऐप को छोड़ करके, जोमेटो, स्विगी और बिग बास्केट को छोड़ करके अगर आप कहीं भी स्पेंड करेंगे तो ज्यादातर आपका स्पेंड एयरटेल थैंक्स ऐप से होना चाहिए। अगर बिल पेमेंट करते हैं एयरटेल थैंक्स ऐप से होना चाहिए, रिचार्ज करते हैं एयरटेल थैंक्स ऐप से होना चाहिए, इन सब का स्पेंड जो है वो एयरटेल थैंक्स ऐप से ही होना चाहिए। दूसरी बात ये कि आपको कैशबैक ये जो मिल रहा है, लेकिन उन कैशबैक पे कैपिंग पॉइंट है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा अनलिमिटेड आप स्पेंड करके अनलिमिटेड कैशबैक अर्न कर पाएंगे, नहीं, बल्कि यहाँ कैपिंग रखा गया है। जैसे कि फर्स्ट कैटेगरी में है जो थर्टी ट्वेंटी फाइव परसेंट का जो कैशबैक आपको मिलेगा, उसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट का कैशबैक मिलेगा जरूर, लेकिन सिर्फ तीन सौ रुपए तक। एक महीने में तीन सौ रुपए का जैसे ही आंकड़ा पार करता है कैशबैक मिलना बंद हो जाएगा। उसी तरह स्पेंड आप जितना भी कर सकते हैं, स्पेंड में कोई मना ही नहीं है, आपका जो भी लिमिट है स्पेंड आप जितना भी कर सकते हैं अपने लिमिट के अनुसार। उसी तरह से जो दूसरा कैटेगरी है यूटिलिटी बिल पेमेंट वाला, उसमें भी टेन परसेंट कैशबैक आपको मिलेगा जरूर, लेकिन जैसे ही तीन सौ का आंकड़ा पार करता है वो कैशबैक मिलना बंद हो जाएगा। उसी तरह से जो तीसरा स्पेंड है स्विगी जोमेटो वाला, उस पर भी टेन परसेंट आपको कैशबैक मिल तो रहा है, लेकिन उस पर जब पाँच सौ का आंकड़ा पार करेगा, यानी पाँच सौ कैशबैक आप पाँच सौ रुपए तक अर्न कर लेंगे, तो एक महीने में उससे ज्यादा कैशबैक आपको देखने को नहीं मिलेगा, उतने का कैपिंग अमाउंट यहां रखा गया है।
इसके बाद मैं आपको बता दूं कि इस पे कुछ और टर्म्स एंड कंडीशन है, यानी ये जो स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं ये कुछ और कंडीशंस हैं। यहाँ यहाँ आप स्पेंड करेंगे तो इतने में कैशबैक आपको नहीं मिलेगा, इन सभी पे छोड़ करके ही ये कैशबैक आपको मिलेगा। इसके साथ साथ हमारा नेक्स्ट फीचर है एयरपोर्ट लॉन्ज एक्सेस, जिसके अंतर्गत एक साल में चार domestic airport lounge free visit कर सकते हैं। इसके बाद फ्यूल सरचार्ज वेवर, जिसमें वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ हो जाएगा, लेकिन ट्रांजेक्शन का अमाउंट 400 से लेकर 4000 तक ही होना चाहिए। अगर इंडिया के किसी भी फ्यूल स्टेशन पे आप फ्यूल लेते हैं 400 से लेकर 4000 के बीच में, तो आपका one percent fuel surcharge waive off हो जाएगा और इस तरह से पाँच सौ रुपये का हर महीने आप सेविंग कर सकते हैं। इसके बाद का हमारा नेक्स्ट फीचर है, एक है डाइनिंग डिलाइट्स और एक नेक्स्ट फीचर है एड ऑन कार्ड का, जिसमें डाइनिंग डिलाइट्स में अगर एक्सिस बैंक के पार्टनर रेस्टोरेंट के आप साथ पैसे स्पेंड करते हैं तो वहां 20 अप टू 20 परसेंट तक का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। फ्लैट नहीं कह सकते, अप टू 20 परसेंट डिस्काउंट देखने को मिलेगा। और दूसरी ओर एड ऑन कार्ड में यह होता है कि अगर आपका फैमिली मेंबर जिन्हें ये क्रेडिट कार्ड चाहिए लेकिन बैंक उन्हें एलिजिबल नहीं करती है Airtel Axis bank credit card के लिए, जिनका एज 18 ईयर से ऊपर हो, उन्हें ये कार्ड लेना हो तो आप अपने बिहाफ पर क्रेडिट कार्ड दिलवा सकते हैं। आपके लिमिट के कुछ हिस्सों को काटकर उनके लिमिट में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिसके गारंटर भी आप ही होंगे। अब हम लोग जानेंगे कि Airtel Credit Card को अप्लाई कैसे करना है, लेकिन उससे पहले समझते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। जो व्यक्ति इस क्रेडिट कार्ड को लेना चाहता है, Airtel Credit Card लेना चाहता है, उनके पास एयरटेल सिम होना चाहिए, वो एयरटेल थैंक्स ऐप में लॉगिन होने चाहिए पहले से। कहने का मतलब यह हुआ कि जो व्यक्ति प्रॉपर Airtel Credit Card यानी एयरटेल बैंक के कस्टमर है, उन्हें ही Airtel Credit Card मिल पाएगा, क्योंकि सारा कारोबार जो है वो एयरटेल थैंक्स ऐप ही संभालता है, एयरटेल ही संभालता है। एक्सिस बैंक जो इसमें है वो सिर्फ इसे रिप्रेजेंट करती है। तो आप एक एयरटेल कस्टमर होने चाहिए, आपका एज कम से कम 18 ईयर और ज़्यादा से ज़्यादा 70 ईयर होना चाहिए, आप एक इंडियन होने चाहिए, आपका सिबिल 750 के आसपास होना चाहिए। इन सभी के अलावा सैलरीड, सेल्फ एम्प्लॉयड या फिर आपका ट्रांजैक्शन थोड़ा नॉर्मल या बेहतर रहता है, तब ये क्रेडिट कार्ड आपको मिल जाएगा। दोस्तों Airtel Credit Card apply करने के लिए एयरटेल थैंक्स ऐप डाउनलोड करना होगा, उसमें एयरटेल सिम से लॉगिन करना होगा। अगर पहले से लॉगिन नहीं है कोई बात नहीं, अभी लॉगिन कर सकते हैं। फिर जब थर्ड ऑप्शन शॉप के ऑप्शन में जाएंगे तो आपको क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन शो कर जाएगा। अगर शो नहीं कर रहा है कोई बात नहीं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उसमें लिंक दिया हुआ है, जैसे उस लिंक को क्लिक करेंगे तब भी रिडायरेक्ट हो जाएंगे कार्ड सेक्शन में, जहां इस क्रेडिट कार्ड का पूरा डिटेल देखने को मिल जाएगा, क्या फीचर्स है, क्या बेनिफिट है, क्या चार्जेस है, पूरा डिटेल आप यहां से देख सकते हैं। और नीचे गेट दिस कार्ड का ऑप्शन है, उसे हम क्लिक करेंगे। यहां से टोटल चार स्टेप में आप लोगों का फॉर्म अप्लाई हो जाएगा, जैसे basic detail, work detail, address detail और केवाईसी। जैसे इन सभी को फुलफिल करेंगे आप सभी लोगों का फॉर्म अप्लाई हो जाएगा।
बेसिक डिटेल के पहले कॉलम में अपना पैन नंबर एंटर करना है, दूसरे में मदर नेम, तीसरे में फादर नेम, उसके नीचे जेंडर सेलेक्ट करें, फिर डेट ऑफ बर्थ और एरिया पिन कोड। अगर जेंडर, डेट ऑफ बर्थ और एरिया पिन कोड ये सब पहले से फिल है और अगर उसे चेंज नहीं करना चाहते तब कोई बात नहीं, वैसे ही रहने दें और नेक्स्ट कर दें। उसके बाद सेकेंड स्टेप में वर्किंग डिटेल एंटर करना है, जिसमें कि आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड उसे सेलेक्ट करना होगा। अगर आपने सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट किया है तो इन सभी कॉलम को आपको फिल करना है, जैसे एनुअल इनकम क्या है, बिजनेस नेम क्या है, आपका बिजनेस किस प्रकार का है, थर्ड कॉलम में उसे फिल करेंगे। चौथे में ऑनरशिप स्टेटस और पांचवें में ईमेल आईडी फिल करके नेक्स्ट कर देंगे। अब तीसरा स्टेप आता है एड्रेस डिटेल। इस स्टेप में कस्टमर्स को अपना एड्रेस फिल करना होगा। यहाँ सभी कस्टमर एक एक करके हर कॉलम में अच्छे से अपना एड्रेस फिल कर लेंगे। इसके बाद अगर आपका वर्किंग एड्रेस भी सेम है तब तो आपको सेम कर देना, अगर डिफरेंट एड्रेस है तो डिफरेंट एड्रेस भी सेलेक्ट करना होगा, आपको अच्छे से फिल करना होगा। उसके बाद सबमिट एप्लीकेशन को क्लिक कर देना है। इतने के बाद एक ओटीपी एयरटेल मोबाइल नंबर पे जाएगा, उसे यहाँ फिल करके सबमिट करना है। फिर क्या, आप सभी लोगों का फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। एक एप्लीकेशन आईडी जनरेट होगा। इस स्क्रीन पे आप देख सकते हैं एक एप्लीकेशन आईडी जनरेट हुआ, जिससे कार्ड आने तक कार्ड का स्टेटस आप देख सकते हैं कि कार्ड आपका रिजेक्ट होता है या फिर कार्ड डिक्लीन होता है या फिर आपको कार्ड मिलेगा, उसका स्टेटस आप टाइम टू टाइम चेक कर सकते हैं। वहीं अगर कस्टमर्स को केवाईसी भी पूरा करवाना हो तो कंप्लीट केवाईसी को क्लिक करके केवाईसी भी फिनिश करवा सकते हैं, जिसमें ओरिजिनल पैन कार्ड और आधार कार्ड का जरूरत होता है। फिर पूरा प्रोसेस और केवाईसी कंप्लीट होने के बाद करीब दो हफ्तों के अंदर अंदर क्रेडिट कार्ड आपको मिल जाएगा। आइए प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद अब हम लोग जानेंगे इस कार्ड के फी एंड एक्स्ट्रा चार्जेस को, कि इस कार्ड को यूज करने के किस प्रकार के चार्जेस में बैंक को पे करने होंगे। तो उसके लिए जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि ये क्रेडिट कार्ड अगर अभी आप अप्लाई करके लेते हैं, अभी ज्वाइन करते हैं थर्टी फर्स्ट मार्च तक, तो आपका ज्वाइनिंग बिल्कुल फ्री होगा, आपसे ज्वाइनिंग फी नहीं लिया जाएगा। लेकिन ऑफर खत्म होने के बाद जब इस क्रेडिट कार्ड को ज्वाइन करेंगे तो आपसे 500 का ज्वाइनिंग फी ले लिया जाएगा। हो सके ऑफर एक्सटेंड कर सकता है, आगे भी बढ़ सकता है। अगर ऑफर आगे बढ़ता है तो मैं आपको अपडेट करता रहूंगा, उसके लिए आप हम पे छोड़ दें, मैं आपको अपडेट कर दूंगा। लेकिन अगर ऑफर खत्म होता है और जब यानी ऑफर खत्म होने के बाद इस कार्ड को ज्वाइन करते हैं तो 500 का ज्वाइनिंग फी आपको पे करना होगा और नेक्स्ट ईयर से एनुअल फी भी 500 का ही आपके ऊपर लगाया जाएगा। लेकिन उस एनुअल फी को आप चाहेंगे तो आप वेव ऑफ करवा सकते हैं। अगर एक साल में आप 2 लाख रुपए या उससे ज्यादा स्पेंड कर देते हैं तो आपका एनुअल फी वेव ऑफ कर जाएगा। साथ में finance charge 3.6% per month, cash withdrawal 2.5%, over limit 2.5%, foreign transaction 3.5% और भी ऐसे कई सारे चार्जेस हैं जिसे हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट कर दिया है, आप चाहें तो उसे पढ़ सकते हैं। तो ये पूरा डिटेल और पूरा अप्लाइंग प्रोसेस था दोस्तों Airtel Axis bank credit card का। हमें उम्मीद है कि आपने ऑफर खत्म होने से पहले इसे ज्वाइन कर लिया होगा।
अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है और अगर अभी तक ऑफर चल रहा है तो आप इसे ज्वाइन कर लें। हालांकि अगर आप एयरटेल बैंक के कस्टमर हैं तो आपको ये कार्ड बेनिफिट ही बेनिफिट देगा, आपको लॉस नहीं लगने देगा अगर आप इसे बाद में भी ज्वाइन करते हैं तब। अगर कोई सवाल हो इस टॉपिक से रिलेटेड तो हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो उपयोगी लगे तो इसे लाइक भी जरूर करें।